नमस्कार, हलचल में आपका स्वागत है। सबसे पहले नजर डालते हैं अपने शहर और आसपास की हलचल पर। अमृतसर सीआईए स्टाफ तीन की पुलिस ने मनु महावा गिरोह के तीन और सदस्यों को किया काबू। तीन किलो पांच ग्राम हेरोइन, पॉइंट तीस बोर के दस जिंदा कारतूस, नौ एमएम के नौ जिंदा कारतूस और एक कार की बरामद। अमृतसर पुलिस ने यूएस बेस तस्कर मनदीप सिंह के साथी को किया गिरफ्तार। डेढ़ किलो हेरोइन, तीन लाख रुपए की ड्रग मनी की बरामद। जालंधर कमिश्नरेट पुलिस ने फर्जी जमानत देने वाले गिरोह का किया पर्दाफाश, सात आरोपियों को किया काबू। और अब हलचल विस्तार से। मुख्यमंत्री पंजाब भगवंत सिंह मान के दिशा निर्देशों पर नशों के खिलाफ चलाई गई मुहिम के तहत 19 किलो हेरोइन बरामदगी मामले की जांच को आगे बढ़ाते हुए Punjab Police ने गत दिवस मनु महावा गिरोह के तीन और सदस्यों को गिरफ्तार कर तीन किलो पाँच ग्राम और हेरोइन बरामद की है। इस मामले में अब तक हेरोइन की कुल बरामदगी 22 किलो 5 ग्राम हो गई है। इस संबंध में जानकारी देते हुए अमृतसर पुलिस कमिश्नर गुरप्रीत सिंह भुल्लर ने बताया कि पकड़े गए आरोपियों की पहचान बलराज सिंह उर्फ काका निवासी गांव लाहौरी मल अमृतसर, अनमोल सिंह उर्फ लालू और सरबजीत सिंह दोनों निवासी रांझे की हवेली अमृतसर के तौर पर हुई है। उन्होंने बताया कि इस मामले में तीन और आरोपियों की गिरफ्तारी से कुल गिरफ्तारियों की गिनती दस हो गई है। उन्होंने बताया कि आरोपियों से हेरोइन के अलावा पॉइंट तीस बोर के दस जिंदा कारतूस, नौ एमएम के नौ जिंदा कारतूस और एक कार भी बरामद की गई है। उन्होंने बताया कि तीनों आरोपियों को सीआईए स्टाफ थ्री की पुलिस ने विशेष नाकाबंदी के दौरान काबू किया है। फिलहाल तीनों आरोपियों पर मामला दर्ज कर आगे की पूछताछ की जा रही है, जिससे और भी खुलासे होने की संभावना है। अमृतसर से हलचल के लिए सुनील खोसला की रिपोर्ट।
ਇਕੱਤੀ ਦਸੰਬਰ ਨੂੰ last day of the year ਜਿਹੜੀ 19 ਕਿਲੋਗ੍ਰਾਮ ਹੀਰੋਇਨ ਬਰਾਮਦ ਹੋਈ ਸੀਗੀ, ਉਸੇ ਸਿਲਸਿਲੇ 'ਚ ਬੈਕਵਰਡ ਲਿੰਕੇਜਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਂਦੇ ਹੋਏ ਅਸੀਂ ਤਿੰਨ ਸਮਗਲਰ ਹੋਰ ਫੜੇ ਆ। ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ 3.5 ਕਿਲੋ ਹੀਰੋਇਨ ਤੇ 10 ਰਾਊਂਡਸ ਔਰ ਇੱਕ ਸਫਾਰੀ ਗੱਡੀ ਬਰਾਮਦ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ। ਇਹ ਸਾਰਾ ਜਿਹੜਾ ਡਰੱਗ ਕਾਰਟਲ ਹੈ, ਇਹ ਮਨੂ ਮਨਾਵਾ ਇੱਕ ਹੈਗਾ ਯੂ ਐਸ ਏ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠਾ, ਉਹ ਬੰਦਾ ਹੀ ਚਲਾ ਰਿਹਾ ਸੀ। ਔਰ ਪਿਛਲੀ ਜਿਹੜੀ ਕੰਸਾਈਨਮੈਂਟ ਫੜੀ ਗਈ ਸੀ, ਰਿਕਵਰੀ ਹੋਈ ਸੀ 19 ਕਿਲੋ ਦੀ, ਉਹਦੇ 23 ਲੱਖ ਰੁਪਈਆ ਵੀ ਸੀ, ਡਰੋਨ ਦੇ ਪਾਰਟਸ ਵੀ ਮਿਲੇ ਸੀਗੇ। ਸੋ ਉਹਦੇ ਟੋਟਲ ਹੁਣ ਜਿਹੜੀ ਕੇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਿਕਵਰੀ ਹੈ ਉਸ ਵਿੱਚ ਸਾਢੇ ਬਾਈ ਕੇ ਜੀ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ, ਸਾਢੇ ਬਾਈ ਕਿਲੋ। ਔਰ ਵੈਪਨ ਵੀ ਸੱਤ ਸੀਗੇ ਪਹਿਲਾਂ, ਕੈਸ਼ ਵੀ ਸੀਗਾ, ਗੱਡੀ ਵੀ ਸੀਗੀ। ਹੁਣ ਇਹਦੇ ਟੋਟਲ 10 ਅਰੈਸਟ ਹੋ ਚੁੱਕੀਆਂ ਤਿੰਨਾਂ ਨੂੰ ਪਾ ਕੇ। ਇਹ ਬੈਕਵਰਡ ਲਿੰਕੇਜਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡੀ ਟੀਮ ਨੇ ਡੀਸੀਪੀ ਮੰਡੇਰ ਸਾਹਿਬ, ਮਿਸਟਰ ਅਭਿਮਨਿਊ ਰਾਣਾ, ਸਰਬਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਸਾਡੇ ਏਸੀਪੀ ਸਾਹਿਬ ਔਰ ਬਿੰਦਰਜੀਤ ਸਾਡੇ ਸੀਆਈਏ ਇੰਚਾਰਜ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਬੜੀ ਮਿਹਨਤ ਕਰਕੇ ਸਾਰੀ ਬੈਕ ਟਰੈਕ ਕੀਤੀ ਔਰ ਇਹ ਅੱਛੀ ਰਿਕਵਰੀ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਔਰ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਟਾਈਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਇਹ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਹੋਰ ਲਿੰਕੇਜਸ ਉਹ ਵੀ ਅਸੀਂ ਇਨਵੈਸਟੀਗੇਟ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਔਰ ਮੈਨੂੰ ਉਮੀਦ ਹੈ ਕਿ ਇਹਦੇ 'ਚ ਹੋਰ ਨੈਟਵਰਕ ਹੋਰ ਕਲੀਅਰ ਹੋਏਗਾ।
मुख्यमंत्री पंजाब भगवंत सिंह मान के आदेशों पर अमृतसर पुलिस ने कार्रवाई करते हुए यूएस बेस मनदीप सिंह, जो कि एक रैकेट को चला रहा था, उसके 10वीं पास साथी हरप्रीत सिंह निवासी मोगा बदनी कलां को गिरफ्तार करने में सफलता हासिल की है। इस संबंध में जानकारी देते हुए अमृतसर पुलिस कमिश्नर गुरप्रीत सिंह भुल्लर ने बताया कि आरोपी कंबाइन चलाने का काम करता था। यूएस बेस हेरोइन रैकेट के साथ संबंधित केस में हेरोइन की खेप लेते समय इसे गिरफ्तार किया गया है, जिसके पास से 1.5 किलो हेरोइन के साथ साथ 3 लाख रुपयों की ड्रग मनी भी बरामद की गई है, जो कि अमृतसर पुलिस के लिए एक बड़ी कामयाबी है। फिलहाल आरोपी पर मामला दर्ज कर आगे की पूछताछ की जा रही है, जिससे और भी खुलासे होने की संभावना है। अमृतसर से हलचल के लिए सुनील खोसला की रिपोर्ट।
ਦੇਖੋ, ਇਹ ਬੜੇ ਸਾਡੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਅ, ਜਿਹੜੇ ਡਾਇਰੈਕਸ਼ਨ ਨੇ ਉਹਦੇ ਤੇ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਕਾਮਯਾਬੀ ਇੱਕ ਹੋਰ ਕਮਿਸ਼ਨਰੇਟ ਪੁਲਿਸ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਨੂੰ ਮਿਲੀ ਹੈ। 1.5 ਕਿਲੋ ਹੀਰੋਇਨ ਤੇ 3 ਲੱਖ ਕੈਸ਼ ਇਹ ਬਰਾਮਦ ਹੋਇਆ ਔਰ ਇਹਦੇ 'ਚ ਇੱਕ ਮੁਲਜ਼ਮ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਹਰਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ, ਇਹ ਪਿੰਡ ਜਿਹੜਾ ਇਹਦਾ ਹੈਗਾ ਰਾਮਾ, ਥਾਣਾ ਬਦਨੀ, ਡਿਸਟ੍ਰਿਕਟ ਮੋਗਾ। ਔਰ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਨੈਟਵਰਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਗੱਲ ਪਤਾ ਲੱਗੀ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਮਨਦੀਪ ਸਿੰਘ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਪਿੰਡ ਦਾ ਹੀ ਬੰਦਾ ਯੂ ਐਸ ਬੇਸਡ ਹੈ, ਉਹੀ ਇਹ ਨੈਟਵਰਕ ਚਲਾ ਰਿਹਾ ਔਰ ਪੁਰਾਣਾ ਵੀ ਉਹਦਾ ਨਮ- ਨਾਮ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਫਿਗਰ ਹੋਇਆ। ਸੋ ਅਸੀਂ ਇਹਨੂੰ ਬੜੀ ਸਿਗਨੀਫੀਕੈਂਟ ਰਿਕਵਰੀ ਇਸ ਕਰਕੇ ਮੰਨ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਇੱਕ ਤਾਂ ਯੂ ਐਸ ਬੇਸਡ ਨਵਾਂ ਇੱਕ ਗੱਲ ਆਈ ਹੈ, ਜਿਵੇਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਦੂਸਰੇ ਨੈਟਵਰਕਸ ਬਾਰੇ ਸ਼ੇਅਰ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਸੀ। ਦੂਸਰੀ ਗੱਲ ਕਿ ਇੰਟਰ ਡਿਸਟ੍ਰਿਕਟ ਹੈ ਕਿ ਰਿਸੀਵਿੰਗ ਇਹ ਅ, ਇੱਧਰ ਆਪਣੇ ਆ ਕੇ ਇੱਥੇ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਦੇ ਕੇ ਤੇ ਇਹਨੇ ਵਾਪਸ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣੀ ਸੀ। ਤਾਂ ਪੁਲਿਸ ਨੂੰ ਮੈਂ ਵਧਾਈ ਵੀ ਦਿੰਦਾ, ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਮੰਡੇਰ ਸਾਹਿਬ, ਡੀਸੀਪੀ ਸਾਹਿਬ ਮਹਿਤਾਬ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਏਡੀਸੀਪੀ ਸੁਰਿੰਦਰ ਜੀ, ਏਸੀਪੀ ਔਰ ਸ਼ਿਵਦਰਸ਼ਨ ਸਾਡੇ ਐਸਐਚਓ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਬੜਾ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਡਿਵੈਲਪ ਕਰਕੇ ਪ੍ਰੌਮਪਟ ਐਕਸ਼ਨ ਲਿਆ ਔਰ ਰਿਕਵਰੀ ਅੱਛੀ ਹੋਈ ਹੈ ਔਰ 3 ਲੱਖ ਕੈਸ਼ ਵੀ ਹੈ। ਸੋ ਇਹ ਸਾਰਾ ਐਂਗਲ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਕਿ ਕਾਫੀ ਦੇਰ ਤੋਂ ਉੱਥੇ ਮਾਲਵਾ ਏਰੀਏ 'ਚ ਬੰਦਾ ਐਕਟਿਵ ਹੈ ਔਰ ਤਾਂ ਹੀ ਇੰਨੀ ਦੂਰ ਲੈਣ ਆਉਂਦਾ ਔਰ ਐਡਾ ਵੱਡਾ ਕੰਸਾਈਨਮੈਂਟ ਲੈਣੀ। ਫਾਈਨੈਂਸ਼ੀਅਲ ਐਂਗਲ ਵੀ ਸਾਰਾ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਵਰਕਆਊਟ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਸੋ ਇਹਦੇ 'ਚ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਹੁਣੀ ਸਵਾਲ ਹੋਇਆ ਪਬਲਿਕ ਦੇ ਸਹਿਯੋਗ ਦਾ, ਮੈਂ ਕੱਲ੍ਹ ਆਪ ਕੈਸੋ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡੇ ਸਾਰੇ ਸੀਨੀਅਰ ਅਫਸਰ ਗਏ, ਮੈਂ ਵੀ ਗਿਆ, ਲੋਕਾਂ ਨਾਲ ਬੜੀ ਅੱਛੀ ਗੱਲਬਾਤ ਹੋਈ ਔਰ ਅਸੀਂ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਟਾਈਮ 'ਚ ਪਬਲਿਕ ਅਵੇਅਰਨੈਸ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਨਵਾਂ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਵੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਾਂਗੇ। ਉਹ ਅਸੀਂ ਮੁਹੱਲਾ ਲੈਵਲ ਤੇ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੌਟ ਸਪੌਟਸ ਨੂੰ ਹੀ ਟਾਰਗੇਟ ਕਰਾਂਗੇ, ਕੋਈ ਜਨਰਲ ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਨਹੀਂ, ਲੋਕਲਾਈਜ਼ਡ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਕਰਾਂਗੇ ਸੋ that participation ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਮੈਸੇਜ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਕੁਆਟਰਸ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਭੇਜਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ, ਜਿਹੜੇ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਨੂੰ, ਉਹ ਜਾਵੇ।
जालंधर कमिश्नरेट पुलिस ने बड़ी सफलता हासिल करते हुए आपराधिक मामलों में आरोपियों को लाभ पहुंचाने के लिए फर्जी जमानत बांड देने वाले एक गिरोह का पर्दाफाश किया। पुलिस कमिश्नर स्वपन शर्मा ने कहा कि दोनों मुख्य आरोपियों सुखदेव कुमार और राकेश कुमार का आपराधिक रिकॉर्ड है, क्योंकि इनके खिलाफ कई केस दर्ज हैं। पुलिस कमिश्नरेट कार्यालय के कॉन्फ्रेंस हॉल में एक प्रेस वार्ता कर पुलिस कमिश्नर स्वपन शर्मा ने बताया कि पुलिस को गुप्त सूचना मिली थी कि राज्य में एक हाई प्रोफाइल गिरोह सक्रिय है, जो आपराधिक मामलों में झूठी जमानत देकर आरोपियों को फायदा पहुंचाने का काम कर रहा है। उन्होंने बताया कि police station Bhargav camp Jalandhar में विभिन्न धाराओं के तहत मामला दर्ज किया गया था। उन्होंने बताया कि ये गिरोह न्यायालयों में फर्जी सिक्योरिटी के रूप में आईडी कार्ड, आधार कार्ड, स्टाम्प जैसे झूठे फर्जी दस्तावेज जमा करता था। पुलिस कमिश्नर ने बताया कि गहन जांच के बाद पुलिस ने जगजीत सिंह उर्फ जग्गी निवासी फत्तू ढींगा जिला कपूरथला, रवि कुमार निवासी गाखला कॉलोनी जालंधर, पंकज राम उर्फ गंजू और गुरमीत सिंह दोनों निवासी छेहरटा अमृतसर, सुखदेव कुमार और राकेश कुमार दोनों निवासी गाखला जालंधर व जोधा निवासी जालंधर को गिरफ्तार किया है। उन्होंने बताया कि इन आरोपियों के पास से 122 फर्जी आधार कार्ड, 41 फर्जी जिला कलेक्टर कार्ड, 15 तहसीलदार नंबरदार की फर्जी मोहरें, 35 फर्द, एक कंप्यूटर, एक प्रिंटर और 7 स्टंप पैड सहित बड़ी संख्या में जाली दस्तावेज बरामद किए गए हैं। वहीं पुलिस कमिश्नर ने कहा कि सुखदेव कुमार के खिलाफ पहले से ही 7 एफआईआर दर्ज की गई हैं, जबकि राकेश कुमार के खिलाफ 2 एफआईआर दर्ज की गई हैं। उन्होंने कहा कि मामले की आगे की जांच जारी है और जल्द ही अधिक जानकारी साझा की जाएगी। वहीं स्वपन शर्मा ने अपराध को रोकने और शहर में हर तरह से कानून व्यवस्था बनाए रखने के लिए कमिश्नरेट पुलिस की मजबूत प्रतिबद्धता को दोहराया। जालंधर से पंकज शर्मा की रिपोर्ट।
ਇਹ ਸੱਤ ਬੰਦੇ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕੀਤੇ ਗਏ ਹੈ ਜੀ। ਦੋ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਦੇ ਰਹਿਣ ਵਾਲੇ ਹੈ ਤੇ ਪੰਜ ਜਿਹੜੇ ਹੈ ਉਹ ਜਲੰਧਰ ਦੇ ਰਹਿਣ ਵਾਲੇ। 25 ਤੋਂ 40 ਸਾਲ ਦੀ ਏਜ ਗਰੁੱਪ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਦਾ।
ਨੌ ਐਫ ਆਈ ਆਰ ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਦਰਜ ਹੈ ਇਹਨਾਂ 'ਤੇ ਤੇ ਪਿਛਲੇ 6 ਮਹੀਨਿਆਂ ਤੋਂ ਕਾਫੀ ਐਕਟਿਵ ਸੀਗੇ। ਇੱਕ ਪਾਰਟਿਕੂਲਰ ਕੰਮ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਬਰੀਫ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਇਹ 10 ਸਾਲ ਤੋਂ ਕਰ ਰਹੇ, 6 ਮਹੀਨੇ ਤੋਂ ਕਾਫੀ ਐਕਟਿਵ ਸੀਗੇ। ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਬੇਸਿਕ ਕੰਮ ਸੀਗਾ ਕੋਰਟ ਵਿੱਚ ਜਾਲੀ ਜ਼ਮਾਨਤਾਂ ਕਰਾਉਣਾ। ਹੁਣ ਤੱਕ ਦੀ ਇਨਵੈਸਟੀਗੇਸ਼ਨ 'ਚ 55 ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਕੇਸ ਸਾਹਮਣੇ ਆਏ ਜਿੱਥੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਜਾਲੀ ਜ਼ਮਾਨਤਾਂ ਕਰਾਈਆਂ। ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਜਿਹੜੇ ਕੇਸਿਸ ਹੈ ਉਹ ਐਨ ਡੀ ਪੀ ਐਸ ਦੇ ਤੇ ਥੈਫਟ ਕੇਸਿਸ ਹੈ। ਪੰਜ ਤੋਂ ਦਸ ਹਜ਼ਾਰ ਰੁਪਏ ਲੈਂਦੇ ਸੀਗੇ ਇਹ ਜ਼ਮਾਨਤ ਕਰਾਉਣ ਦੇ ਤੇ they were active in Jalandhar, Kapurthala, Hoshiarpur, Nawanshahr and Amritsar. Modus operandi ਇਹ ਸੀਗਾ ਕਿ ਆਨਲਾਈਨ ਜਿਹੜਾ ਪੋਰਟਲ ਹੈ ਲੈਂਡ ਰਿਕਾਰਡਸ ਦਾ, ਉੱਥੋਂ ਰੈਂਡਮਲੀ ਇਹ ਫਰਦ ਦਾ ਨੰਬਰ ਚੱਕਦੇ ਸੀਗੇ। ਫਰਦ ਦਾ ਨੰਬਰ ਚੱਕ ਕੇ ਕਿਸੇ ਇਨਸਾਨ ਦਾ ਆਇਡੈਂਟੀਟੀ ਥੈਫਟ ਕਰਦੇ ਸੀਗੇ, ਜਾਲੀ ਆਧਾਰ ਕਾਰਡ ਬਣਾਉਂਦੇ ਸੀਗੇ ਤੇ ਉਸ ਆਧਾਰ ਕਾਰਡ ਤੇ ਬੇਸਿਸ ਤੇ ਇਹ ਅਟੈਸਟਡ ਫਰਦ ਓਰੀਜਨਲ ਨਿਕਲਵਾ ਲੈਂਦੇ ਸੀਗੇ ਸੇਵਾ ਕੇਂਦਰ ਤੋਂ। ਉਸਦੇ ਬੇਸਿਸ ਤੇ ਫਿਰ ਇਹ ਡਾਕੂਮੈਂਟੇਸ਼ਨ ਕਰਦੇ ਸੀਗੇ ਤੇ ਤਹਿਸੀਲਦਾਰ ਹੋ ਗਏ, ਪਟਵਾਰੀ ਹੋ ਗਏ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਜਾਲੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸਟੈਂਪਸ ਰੱਖੇ ਹੋਏ ਸੀਗੇ ਲੰਬੜਦਾਰਾਂ ਦੇ ਤੇ ਜਾਲੀ ਅਟੈਸਟੇਸ਼ਨ ਕਰਕੇ ਇਹ ਬੇਲ ਲਗਾ ਦਿੰਦੇ ਸੀਗੇ, ਬੇਲ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਸੀਗੀ। ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਵਿੱਚੋਂ ਕੋਈ 122 ਦੇ ਕਰੀਬ ਜਾਲੀ ਆਧਾਰ ਕਾਰਡ ਮਿਲੇ, ਸਟੈਂਪਸ ਮਿਲੀਆਂ ਤਹਿਸੀਲਦਾਰ ਦੀ ਵੀ, ਲੰਬੜਦਾਰ ਦੀ, ਪਟਵਾਰੀਆਂ ਦੀਆਂ ਕੋਈ 15 ਦੇ ਕਰੀਬ। 41 ਆਈ ਕਾਰਡਸ ਮਿਲੇ ਹੈ ਤਹਿਸੀਲਦਾਰ ਤੇ ਲੰਬੜਦਾਰਾਂ ਦੇ। ਇੱਕ ਡੈਸਕਟਾਪ ਮਿਲਾ ਹੈ, ਉੱਥੇ ਕਾ ਉਹਦੇ 'ਚ ਕਾਫੀ ਡਾਟਾ ਹੈ।
जालंधर में उत्तर प्रदेश के यूट्यूबर के खिलाफ जालंधर कैंट की पुलिस ने मामला दर्ज किया है। दरअसल यूट्यूबर ब्रजभूषण ने भगवान वाल्मीकि को लेकर अभद्र टिप्पणी का इस्तेमाल किया था, जिसको लेकर पिछले कुछ दिनों से वाल्मीकि समाज में रोष पाया जा रहा था। इसी के चलते जालंधर कैंट की पुलिस ने सचिन रावत के बयानों पर केस में आईपीसी की धारा दो सौ पचानवे ए जोड़ते हुए मामला दर्ज किया गया। वहीं शिकायतकर्ता ने कहा कि दो सौ पचानवे ए के साथ एससी एसटी एक्ट की धारा भी जोड़ी जाए। वाल्मीकि समाज के शिकायतकर्ता सचिन रावत ने कहा कि उत्तर प्रदेश के गाजीपुर के रहने वाले भूषण नाम के एक व्यक्ति ने अपने यूट्यूब चैनल पर भगवान श्री वाल्मीकि महाराज को आपत्तिजनक शब्द कहकर संबोधित किया था, जिसके चलते उन्होंने पुलिस में शिकायत दर्ज करवाई थी और पुलिस ने धारा दो सौ पचानवे ए के तहत मामला दर्ज कर दिया है। उन्होंने कहा कि वे पुलिस प्रशासन से मांग करते हैं कि आरोपी को पकड़ा जाए और उसे जेल भेजा जाए। वहीं उन्होंने कहा कि अगर वे आरोपी के खिलाफ एक्शन नहीं लेते तो आने वाले समय में हालात खराब हो सकते हैं और पंजाब भर में हालात बिगड़ सकते हैं। तो वहीं जालंधर के डीसीपी इन्वेस्टिगेशन हरविंदर सिंह विर्क ने बताया कि गत दिनों ब्रजभूषण के खिलाफ जालंधर कैंट थाना में दो सौ पचानवे ए के तहत मामला दर्ज किया गया था और जल्द ही पुलिस आरोपी को नोटिस जारी कर जांच में शामिल करेगी। वहीं उन्होंने कहा कि अगर वह चार्ज में सहयोग नहीं करेगा तो उसके खिलाफ अगली कानूनी कार्रवाई की जाएगी। जालंधर से पंकज शर्मा की रिपोर्ट।
सभी आदि धर्म प्रेमियों को जय वाल्मीकि। मेरा नाम सचिन रावण है। हम वाल्मीकि धर्म समाज वादस नाम का संगठन चलाते हैं। मुझे 29 दिसंबर को एक वीडियो आती है, 29 दिसंबर को, जहां पर पूरे भारत में एक खुशी की लहर थी। वो खुशी की लहर क्या थी भी देश में अयोध्या का नाम सृष्टिकर्ता वाल्मीकि दयावान के नाम पर रखा गया था और समूह शेड्यूल कास्ट समाज में, वाल्मीकन समाज में, दलित समाज में, आदिवासी समाज में ये एक खुशी की लहर थी। और दूसरी तरफ एक शरारती तत्व, उसका नाम है ब्रजभूषण, ब्रजभूषण उसका नाम है। वो उत्तर प्रदेश गाजीपुर का सोशल मीडिया से हमने एड्रेस लिया है। तो वो अपने आप को पत्रकार कहता है। वो सृष्टिकर्ता वाल्मीकि दयावान पर इतनी गलत तरह से बोलता है भी शायद मैं कहता भी अगर हम समाज से ना अपील करते तो शायद नहीं, मुझे पूरा यकीन है कि पंजाब नहीं पूरे देश में दंगे हो जाते अगर हम समाज से शांति की अपील ना करते। तो हाँ, पुलिस ने मेरे मैंने इकतीस दिसंबर को कैंट थाना, जहां पर मैं कैंट क्षेत्र में रहता हूं, वहां पर कैंट थाना एसएचओ साहब को एप्लीकेशन दी। तो पुलिस ने मुझे टाइम दिया। तो पुलिस ने टाइम देने के बाद मैं डीसीपी संदीप शर्मा से मिला। तो जब मैंने डीसीपी संदीप शर्मा से निवेदन किया भी हमेशा पुलिस ने वाल्मीकन समाज के साथ कोऑपरेट किया, तो प्लीज़ हम नहीं चाहते भी नया साल चढ़ा है तो हम नहीं चाहते भी किसी तरह का पंजाब में, पूरे भारत में माहौल ख़राब हो, बल्कि आप हमें एफआईआर उस आदमी के नाम की जो मुकदमा है वो दें ताकि समाज में एक तो शांति की लहर बनी रहे। नहीं, मैं तो जी एक बात ये कहना चाहता हूँ भी एक तो उस आदमी को अरेस्ट किया जाए, दूसरी बात यह है भी एससी एसटी एक्ट का मुकदमा, उस पर जो एससी एसटी एक्ट की है वो धारा जरूर लगनी चाहिए, क्योंकि मैं दो सौ पचानवे ए से संतुष्ट नहीं हूँ पुलिस से। मैं।
ਉਹ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਇੱਕ ਧਾਰਮਿਕ ਸੰਗਠਨ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਵਾਲਮੀਕੀ ਧਰਮ ਸਮਾਜ ਨਾਲ ਸੰਬੰਧਿਤ ਰੱਖਦੇ ਹੈਗੇ ਆ। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਅੱਗੇ ਵਰਕਰ ਕਾਰਿਆਕਰਤਾ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਕੋਈ ਵੀਡੀਓ ਸ਼ੇਅਰ ਕੀਤੀ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ, ਜਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਬ੍ਰਿਜ ਭੂਸ਼ਣ ਨਾਂ ਦਾ ਵਿਅਕਤੀ ਹੈਗਾ ਜੋ ਜਿਹੜਾ ਉਹਦਾ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਦੇ ਉੱਤੇ ਐਡਰੈਸ ਹੈਗਾ ਗਾਜ਼ੀਪੁਰ ਯੂਪੀ ਦਾ ਰਹਿਣ ਵਾਲਾ ਐਂਡ ਐਕਸ ਉਹਦਾ ਪੰਚਾਇਤ ਮੈਂਬਰ ਦੇ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਉਹਨੇ ਜਿਹੜਾ ਡਿਸਪਲੇ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਸੀ। ਉਹਦੇ ਵੱਲੋਂ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਕਿ ਇੱਕ ਏਅਰਪੋਰਟ ਦੇ ਨਾਮ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਜਿਹੜਾ ਅਪਸ਼ਬਦ ਬੋਲੇ ਗਿਆ ਕਿ ਭਗਵਾਨ ਵਾਲਮੀਕੀ ਜਿਹੜੇ ਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਉਹਦਾ ਰੱਖਿਆ ਗਿਆ ਤੇ ਇੱਕ ਡਾਕੂ ਦੇ ਨਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਏਅਰਪੋਰਟ ਦਾ ਨਾਮ ਰੱਖਿਆ ਗਿਆ। ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ਬਦ ਹੈਗੇ ਸੀ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀਡੀਓ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਮਿਸਟਰ ਸਚਿਨ ਰਾਵਣ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਬਿਆਨ ਆਪਣਾ ਤਹਿਰੀਰ ਕਰਾਇਆ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਧਾਰਮਿਕ ਭਾਵਨਾਵਾਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਠੇਸ ਪਹੁੰਚੀ। ਇਸ ਦੇ ਤਹਿਤ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਬਿਆਨ ਦਰਜ ਕਰਕੇ 295 ਏ ਆਈਪੀਸੀ ਦੇ ਤਹਿਤ ਜਿਹੜਾ ਮੁਕੱਦਮਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਇਹਦਾ ਥਾਣਾ ਕੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਰਜ ਕੀਤਾ ਗਿਆ।
गत दिनों फिरोजपुर छावनी परिषद ने असेसमेंट नोटिस जारी किया था, जिससे छावनी के लोगों में इस नोटिस को लेकर काफी घबराहट देखी जा रही थी। तो वहीं जब इस बारे में कैंट बोर्ड के सीईओ अभिषेक मणि त्रिपाठी से बात की गई तो उन्होंने बताया कि इस असेसमेंट से कोई घबराने वाली बात नहीं है। जिन लोगों का टैक्स बढ़ा है या कम है उनका दोबारा सर्वे किया जा रहा है और ये जो असेसमेंट है वह हर तीन वर्ष बाद बढ़ाई जाती है। पहले टैक्स के मुताबिक 10 प्रतिशत से लेकर 15 प्रतिशत तक बढ़ाई जाएगी। वहीं उन्होंने कहा कि ट्रैफिक के मसले को लेकर फिरोजपुर कैंट में पांच जगह पार्किंग बनाई जाएगी और जिससे लोगों को ट्रैफिक की समस्या से निजात मिल सके। उन्होंने कहा कि छावनी में पानी की निकासी के लिए बाजारों गलियों में काम चल रहा है और उन्होंने लोगों से ये भी अपील की कि दुकानदार अपनी दुकान के अंदर ही कारोबार करें और दुकान के बाहर प्लेटफॉर्म ना बनाएं। अगर कोई दुकान के बाहर प्लेटफॉर्म बनाएगा तो उसका सामान जब्त कर लिया जाएगा। सड़क के ऊपर सामान रखने वालों के चालान भी काटे जाएंगे। फिरोजपुर से हलचल के लिए मंजीत सिंह की रिपोर्ट।
देखिए, ये असेसमेंट की जो प्रक्रिया है ये कैंट एक्ट के तहत की जाती है। हर तीन साल में करना होता है हमें, जो मतलब कानूनी प्रावधान है। इसमें हमने नोटिस अभी लोगों को इशू किए हैं और जिसके भी ऑब्जेक्शन आ रहे हैं उनके लिए भी हम पब्लिक हियरिंग शुरू करेंगे। बस मुझे एक चीज़ कहनी थी कि जो आपके पास नोटिस जा रहे हैं वो टैक्स का नोटिस नहीं है, वो आपके असेसमेंट वैल्यू है। टैक्स उसका पंद्रह परसेंट होगा, जो भी आपके पास वैल्यू गया है उसका पंद्रह परसेंट ही टैक्स होगा। ये पहली चीज़ है। दूसरी चीज़, जिसके भी एरिया में या वैल्यूएशन में या यूज़ में अगर कोई चीज़ गलत रिकॉर्ड हो गई है तो उसको जानने के लिए ये हियरिंग की जाती है। तो अगर हियरिंग में जांच करवाई जाती है, अगर उनकी बात सही निकलती है तो टैक्स उसी हिसाब से मतलब रीजनेबली मॉडिफाई कर दिया जाता है।
Punjab Congress के नए इंचार्ज दविंदर यादव अमृतसर पहुंचे। इस दौरान उन्होंने सचखंड श्री हरिमंदिर साहिब में नतमस्तक होकर सरबत के भले की अरदास की। इस मौके पर दविंदर यादव के साथ Punjab Congress के प्रधान अमरिंदर सिंह राजा वड़िंग, प्रताप सिंह बाजवा, नवजोत सिंह सिद्धू सहित अमृतसर की पूरी कांग्रेस लीडरशिप मौजूद रही। इस दौरान मीडिया से बातचीत करते हुए उन्होंने कहा कि जो जिम्मेदारी उन्हें मिली है उसे लेकर वे सचखंड श्री हरिमंदिर साहिब में नतमस्तक हुए हैं और अपना पदभार संभालने से पहले अमृतसर पहुंचकर गुरु घर में नतमस्तक हुए हैं। उन्होंने कहा कि उन्होंने अरदास की है कि उन्हें जो जिम्मेदारी मिली है वे उसे उसमें सफल हो सकें और अरदास की है कि पंजाब के अंदर शांति और आपसी भाईचारा बना रहे। उन्होंने कहा कि पंजाब के अंदर कांग्रेस पूरी तरह से मजबूत है और अमरिंदर सिंह राजा वड़िंग की अगुवाई में पंजाब के अंदर कांग्रेस बहुत बढ़िया काम कर रही है। अमृतसर से हलचल के लिए सुनील खोसला की रिपोर्ट।
जब से मुझे इस गुरुओं की धरती, शहीदों की धरती पंजाब का कांग्रेस पार्टी ने इंचार्ज नियुक्त किया है, ये मेरा पहला दौरा है। और मुझे लगता था कि जो राजनीतिक दौरा शुरू करने से पहले यहाँ हरमंदर साहब आके गुरु के घर में मत्था टेक के उनका आशीर्वाद लेके तब ये दौरा शुरू किया जाए। तो उसी संबंध में आज हम सुबह सुबह पहले यहाँ हरमंदर साहिब गुरुओं के घर मत्था टेकन आए सीगे और यही दुआ की है कि हमारे प्रदेश में शांति बनी रहे, हमारा प्रदेश आगे बढ़े, आपसी भाईचारा बना रहे और जो जिम्मेदारी माननीय मल्लिकार्जुन खड़गे जी, राहुल जी, सोनिया जी ने मुझे दी है, उसमें मैं पूरी तरीके से सफल हो सकूं।
पंजाबी गायक एवं कलाकार युवराज हंस अपनी 12 जनवरी को आने वाली नई पंजाबी फिल्म मुंडा रॉक स्टार की स्टार कास्ट के साथ सचखंड श्री हरिमंदिर साहिब में नतमस्तक होने के लिए पहुंचे। इस मौके पर उन्होंने गुरु घर में माथा टेककर सरबत के भले की अरदास की और वाहिगुरु जी से आशीर्वाद प्राप्त किया। इस अवसर पर मीडिया से बातचीत करते हुए युवराज हंस ने कहा कि गुरु घर में आना जाना लगा रहता है, क्योंकि गुरु घर आकर मन को बहुत खुशी और सुकून मिलता है। उन्होंने कहा कि उनकी नई फिल्म 12 जनवरी को रिलीज होने जा रही है, जिसकी चढ़दी कला की अरदास करने के लिए वे यहां पहुंचे हैं। उन्होंने कहा कि अमृतसर वासियों का उन्हें बहुत प्यार मिला है। वहीं उन्होंने कहा कि लोग इस फिल्म को जरूर देखने जाएं और लोहड़ी का जश्न इकट्ठा होकर मनाएं। अमृतसर से हलचल के लिए सुनील खोसला की रिपोर्ट।
ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਅ, ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਆਈਦਾ, ਅਮ, ਇੱਥੋਂ ਆਸ਼ੀਰਵਾਦ ਲੈਣਾ, ਇੱਥੇ ਮੱਥਾ ਟੇਕਣਾ ਇੱਕ ਆਪਣੇ ਆਪ 'ਚ ਸਕੂਨ ਹੈ ਜੀ। ਸੋ ਅ, ਮੈਂ ਅ, ਅਸੀਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਇੱਕ, ਅ, ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਸੋਚਿਆ ਸੀ ਕਿ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਜ਼ਰੂਰ ਜਾਣਾ, ਜਿੱਦਾਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਜਾਂਦੇ ਹੀ ਹਾਂ। ਔਰ ਫਿਲਮ ਲਈ ਆਏ ਸੀ ਅੱਜ ਅ, ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਸ਼ਹਿਰ 'ਚ। ਅ, ਬੜਾ ਵਧੀਆ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਹਮੇਸ਼ਾ ਜਿਵੇਂ ਪਿਆਰ ਮਿਲਦਾ ਹੀ ਆ, ਅ, ਜਿਵੇਂ ਤੁਹਾਡੀ ਹੋਸਪਿਟੈਲਿਟੀ ਆ, ਪਿਆਰ ਆ, ਨਿੱਘਪੁਣ ਆ, ਉਹ ਅ, ਸਾਰਾ ਦੇਖਿਆ ਜੀ। ਫਿਲਮ, ਬਾਕੀ ਫਿਲਮ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ ਤਾਂ 12 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਆ ਰਹੀ ਆ, 12 ਜਨਵਰੀ ਨੂੰ, ਮੁੰਡਾ ਰੌਕ ਸਟਾਰ। ਇੱਕ ਆਰਟਿਸਟ ਦੀ ਕਹਾਣੀ ਆ, ਉਹਨੂੰ ਕੀ ਤਕਲੀਫਾਂ, ਉਹਦੀ ਲਾਈਫ 'ਚ ਕੀ ਸਟਰਗਲਸ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਕਿਵੇਂ ਆਪਣਾ ਮੁਕਾਮ ਅ, ਪਾ ਪਾਉਂਦਾ, ਨਹੀਂ ਪਾ ਪਾਉਂਦਾ, ਬਸ ਉਹਦੀ ਸਟੋਰੀ ਆ ਜੀ ਇਹ।
ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਦਾ ਕਿਰਦਾਰ ਬਣਾ ਨਿਭਾਇਆ?
ਮੇਰਾ ਉਹੀ ਆ ਜੀ, ਅਪਕਮਿੰਗ ਸਿੰਗਰ, ਜਿੱਦਾਂ ਅਪਕਮਿੰਗ ਨਹੀਂ, ਬਡਿੰਗ ਸਿੰਗਰ ਆ, ਅ, ਉਹਨੂੰ ਸ਼ੌਂਕ ਆ ਗਾਉਣ ਦਾ, ਪੈਸ਼ਨ ਆ, ਬਟ ਕੋਈ ਰਾਹ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ, ਜ਼ਰੀਆ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ। ਬਟ ਜਦੋਂ ਜ਼ਰੀਆ ਮਿਲਦਾ, ਰਾਹ ਮਿਲਦਾ, ਉਦੋਂ ਫਿਰ ਮੁਸ਼ਕਿਲਾਂ ਆਉਣੀਆਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦੀਆਂ। ਉਹ ਮੁਸ਼ਕਿਲਾਂ ਨੂੰ ਪਾਰ ਕਰ ਪਾਉਂਦਾ, ਨਹੀਂ ਕਰ ਪਾਉਂਦਾ, ਉਹਦੀ ਸਟਰਗਲ ਦੀ ਕਹਾਣੀ ਹੈ ਜੀ ਸਾਰੀ।
श्री राम जन्मभूमि अयोध्या में 22 जनवरी को होने वाली प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम को देखते हुए सिद्ध शक्तिपीठ श्री देवी तालाब मंदिर में 22 जनवरी को होने वाले 1,01,000 दीपमाला कार्यक्रम में सखी परिवार अपना योगदान देगा। उक्त बात की जानकारी देते हुए सखी परिवार से समीर शर्मा, ललिता सखी, गौरव तायल, हर्षवर्धन कोहली ने बताया कि सिद्ध शक्तिपीठ श्री देवी तालाब मंदिर में 22 जनवरी को होने वाले दीपमाला कार्यक्रम में सखी परिवार रसिक जनों को साथ लेकर दीपमाला में सहयोग करेंगे। वही संकीर्तन कर सारे वातावरण को भक्तिमय बनाएंगे।
आगे उन्होंने कहा कि 22 जनवरी को श्री देवी तालाब मंदिर में होने वाले दीपमाला के आयोजन को श्री देवी तालाब मंदिर के नाम से कुछ दिन पहले सोशल मीडिया के माध्यम से जो पैसे एकत्रित करने को लेकर प्रचार किया जा रहा था, उन लोगों के साथ सखी परिवार का कुछ लेना देना नहीं है। कुछ फर्जी लोगों ने उनकी संस्था के नाम से पैसे एकत्रित करने का सोशल मीडिया के माध्यम से प्रचार किया था और वे कुछ लोगों के बहकावे में आ गए थे, लेकिन उन्हें इस बात का एहसास अब हुआ कि श्री देवी तालाब मंदिर की सेवा से बढ़कर कोई सेवा नहीं है।
जय श्री राम। श्री देवी तालाब मंदिर में 22 जनवरी को जो इतना बड़ा दीपदान हो रहा है, वो देवी तालाब प्रबंधक कमेटी द्वारा ही सारा कार्यक्रम किया जा रहा है। सखी परिवार उसी तरह उसमें अपना सेवा देगा। अगर किसी ने श्री देवी तालाब मंदिर की तरफ से कोई भी सेवा इकट्ठी करी है दीपदान का नाम लेकर, तो वो अपनी सेवा मंदिर जाके वापस करे या जिससे ली है उनको वापस करे या मंदिर में आके रसीद कटवा दे, महामाई उनको माफ़ करेगी। तो आइए सब मिलकर हम 22 जनवरी का दिन धूमधाम से मनाएं।
पिछले लंबे समय से चाइना डोर की चपेट में आने से हो रहे हादसों को देखते हुए अमृतसर में नयन ग्लोबल फाउंडेशन निःशुल्क सेफ्टी इक्विपमेंट लगाकर दोपहिया वाहन चालकों को सुरक्षित करने का प्रयास किया गया है। इस संबंध में जानकारी देते हुए फाउंडेशन के नेता राकेश राणा ने बताया कि उन्होंने ये सेफ्टी इक्विपमेंट गुजरात अहमदाबाद में देखे थे, जिनका इस्तेमाल गुरु नगरी के लोगों को चाइना डोर से सुरक्षित रखने के लिए किया जा रहा है, ताकि चाइना डोर के जानलेवा हमलों से उन्हें बचाया जा सके। उन्होंने कहा कि अधिकतर लोग चाइना डोर का शिकार होते हैं, जिससे मिले जख्म उन्हें कई वर्षों तक झेलने पड़ते हैं। इसलिए उनकी संस्था द्वारा अमृतसर में जोमेटो एवं और वर्किंग नौजवान जो फील्ड में ज़्यादातर गाड़ी चलाते हैं, उनकी चाइना डोर से सुरक्षा हेतु सुरक्षा इक्विपमेंट लगाकर दिए गए हैं, ताकि लोग चाइना डोर से सुरक्षित रह सकें। अमृतसर से हलचल के लिए सुनील खोसला की रिपोर्ट।
ਇਹ ਚੀਜ਼ ਮੈਂ ਅਹਿਮਦਾਬਾਦ ਗੁਜਰਾਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਆਪਾਂ ਦੇਖੀ ਸੀਗੀ ਤੇ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਟਰਾਈ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਇੱਥੋਂ ਕਿਤੋਂ ਨਾ ਕਿਤੋਂ ਅਰੇਂਜ ਹੋ ਜੇ, ਪਰ ਮੈਂ ਕਾਫੀ ਸਾਰੇ ਮੇਰੇ ਫੈਕਟਰੀਜ਼ ਦੇ ਫਰੈਂਡਸ ਵੀ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਸੀ। ਹੈਗੀ ਕੋਈ ਇੰਨੀ ਲੰਬੀ ਚੌੜੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਲੱਗ ਰਹੀ ਬਣਾਉਣੀ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ, ਕਰਨੀ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੈ। ਤੇ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਸੈਂਪਲ ਦੇ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਅਹਿਮਦਾਬਾਦ ਤੋਂ 100 ਪੀਸ ਮੰਗਵਾਏ ਆ। ਉੱਥੋਂ ਦੀ 8-10 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ, ਬੜਾ ਅੱਛਾ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਹੈ, ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ। ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਜਦੋਂ ਦੇਖਦੇ ਸੀ, ਇਹ ਜਸਟ 50 ਰੁ- 50 ਰੁਪਏ ਦੇ ਕਰੀਬ ਇਹਦੀ ਕੀਮਤ ਪੈਂਦੀ ਹੈ ਤੇ ਕਿੰਨੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪ੍ਰੋਟੈਕਸ਼ਨ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਹੈ। ਕਿਉਂਕਿ ਅਸੀਂ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇਖੇ ਹੁਣ 2017 ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਐਨਜੀਟੀ ਵੱਲੋਂ ਇਹ ਬੈਨ ਹੋਈ ਦੀ ਇਹ ਚੀਜ਼। ਉਹ ਹੋਈ ਵੀ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੀਗੀ, ਇੱਕ 3 ਸਾਲ ਦਾ ਬੱਚਾ ਸੀ, ਸਨਰੂਫ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਆ ਗਿਆ ਤੇ ਉਹਦੇ ਡੋਰ ਫਿਰ ਕੀ ਬੱਚਾ ਐਕਸਪਾਇਰ ਹੋ ਗਿਆ। ਤੇ 2017 ਤੋਂ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹ ਬੈਨ ਹੈ, ਪਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇੰਡੀਆ 'ਚ ਬਣਨੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਈ। ਲੁਧਿਆਣਾ 'ਚ ਬਣ ਰਹੀ ਹੈ, ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਣ ਰਹੀ ਹੈ, ਪਰ ਯੂਜ਼ ਬਣ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਕੰਮ ਦੇ ਲਈ ਰਹੀ ਹੈ, ਪਰ ਯੂਜ਼ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਕੰਮ ਦੇ ਲਈ ਇਹ ਚੀਜ਼ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ।
ਅੱਜ ਜਿਹੜਾ ਵਾ ਨਾਈਨ ਗਲੋਬਲ ਫਾਊਂਡੇਸ਼ਨ ਵੱਲੋਂ ਅਸੀਂ ਕਿਉਂਕਿ ਹਰ ਸਾਲ ਦੇਖੀਦਾ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਚਾਈਨਾ ਡੋਰ ਹੈ ਉਹ ਜਾਨਲੇਵਾ ਸਾਬਿਤ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ, ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਟੂ ਵੀਲਰਸ ਲਈ, ਜਿਹੜੇ ਡੇਲੀ ਵੇਜਰਸ ਨੇ, ਕੋਈ ਜੋਮੈਟੋ ਤੇ ਜ- ਲਈ ਕੰਮ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਕੋਈ ਸਵਿੱਗੀ ਲਈ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਕੋਈ ਆਪਣੀ ਨੌਕਰੀ ਤੇ ਜਾ ਰਿਹਾ ਵੈ, ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਾਨ ਖਤਰੇ 'ਚ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜੇ ਚਾਈਨਾ ਡੋਰ ਨਾਲ ਗੁੱਡੀ ਉਡਾਉਂਦੇ ਆ ਉਹ ਆਪਣੀ ਜਾਨ ਤੇ ਖਤਰੇ 'ਚ ਪਾਉਂਦੇ ਆ, ਦੂਸਰਿਆਂ ਦੀ ਜਾਨ ਵੀ ਖਤਰੇ 'ਚ ਪਾਉਂਦੇ ਆ। ਉਹਦੀ ਕੜੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰੋਟੈਕਸ਼ਨ ਗਾਰਡ ਜਿਹੜੇ ਆ ਨੋਵਲਟੀ ਚੌਂਕ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਵਿਖੇ ਟੂ ਵੀਲਰਸ ਤੇ ਲਗਾਉਣੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੇ ਨੇ।
जिस मौसम में बुजुर्ग अपने घर से बाहर नहीं आते, उस मौसम में भी बटाला शहर के रेलवे स्टेशन पर पिछले लगभग 30 वर्षों से एक व्यक्ति रोजाना आता है, जिसके हाथ में एक थैला होता है और उसकी जेब में छोटा स्पीकर है जिसमें गुरबानी चलती है। वह स्टेशन पर पहुंचता है और दीवारों पर रखे छोटे डिब्बों में पानी डालता है और साथ-साथ ही स्टेशन की सारी दीवार पर चावल और बाजरा रखता जाता है। जैसे ही बुजुर्ग दाना डालता है तो कबूतर, तोते, कौवे, गिलहरी आदि दाना चुगने आ जाते हैं। जब इस बुजुर्ग से बात की गई तो उसने बताया कि वह रेलवे विभाग से सेवामुक्त हुआ है और पिछले 30 वर्षों से ही पंछियों को दाना डालता आ रहा है। जब भी शहर से बाहर जाना होता है तो पहले इन्हें दाना डालता है, फिर ही बाहर जाता है। उसके परिवार के सभी लोग खुश हैं और उसके बच्चे पढ़े लिखे हैं। उसके परिवार में से किसी ने भी उसे इस काम से नहीं रोका। बारिश हो, आंधी हो या तूफान हो, कैसा भी मौसम क्यों ना हो, वह दाना डालने जरूर आता है। रेलवे विभाग में नौकरी करते समय पंछियों के साथ ऐसा दिल मिला कि इस बुजुर्ग को 30 वर्ष हो गए हैं इन पंछियों को दाना पानी डालते हुए। ये खुद तब तक खाना नहीं खाते जब तक पंछियों की भूख नहीं मिटा देते। इस बुजुर्ग की एक और खास बात ये है कि अगर कोई बच्चा इस बुजुर्ग को सत श्री अकाल बुला लेता है तो ये बुजुर्ग उसे मीठी चीज खिलाए बिना नहीं जाने देता। भिखीविंड से हलचल के लिए भूपिंदर सिंह की रिपोर्ट।
ਤੀਹ ਕੁ ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਸਾਹਿਬ ਬਹਾਦਰ, ਤੀਹਾਂ ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਸੀ। ਪਹਿਲੇ ਲੰਗਰ ਲਾਈਦਾ ਸੀ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਆਇਆ। ਲੰਗਰ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦੇ ਵੀ ਵੰਡੀ ਦੇ ਹਨ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਪ੍ਰਸ਼ਾਦਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਕੁਛ ਹੋਰ ਚੱਕਰ ਚ ਆ ਜਾਂਦਾ, ਦਾਣੇ ਪਾਉਣੇ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਤੇ। ਅੱਜ ਤੱਕ ਤੀਹ ਪੈਂਤੀ ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਦਾਣੇ ਪਾਉਂਦੇ ਆ।
ਅਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਬਕਸੇ ਵੀ ਲਾਏ ਦੇ ਆ।
ਉਹ ਫਿਰ ਪਾਣੀ ਦੀ ਤਰੇਹ ਲੱਗਦੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ, ਪਾਣੀ ਵਾਸਤੇ ਲਾਏ ਨੇ ਅਤੇ ਉਹਦੇ ਕਰਕੇ ਫਿਰ ਦੋ ਟਾਈਮ ਲਾਈਦਾ। ਪਹਿਲੇ ਦੇ- ਗਰਮੀਆਂ 'ਚ ਦੋ ਵਾਰੀ ਅਤੇ ਸਿਆਲ 'ਚ ਇੱਕ ਵਾਰੀ। ਠੰਡਾ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਆਇਆ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ। ਦਸ ਗਿਆਰਾਂ ਵਜੇ ਮੈਂ ਇੱਥੋਂ ਸਾਢੇ ਕੁ ਦ- ਬਾਰਾਂ, ਸਵਾ ਬਾਰਾਂ ਜਾਂਦਾ ਅਤੇ ਬਾਅਦ 'ਚ ਨਹੀਂ ਆਈਦਾ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ।
ਪਹਿਲਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਭੋਜਨ ਕਰਾਉਂਦੇ ਹੋ?
ਬਿਲਕੁਲ, ਪਹਿਲੇ ਆਪਣੀ ਚਾਹ ਪੀ ਕੇ ਫਿਰ ਬਾਰਾਂ ਵਜੇ ਫੁਲਕਾ ਛਕਣਾ। ਅਤੇ ਇੱਧਰੋਂ ਮੈਂ ਤੁਰਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਉੱਧਰੋਂ ਪਾ ਕੇ ਆਇਆ, ਡਬਲ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਨਾ ਸਟੇਸ਼ਨ, ਫਿਰ ਅੱਧੇ 'ਚ ਪਹਿਲੇ ਤਾਂ ਅੱਧੇ 'ਚ ਬਾਅਦ। ਉਹ ਆਂਦਾ ਆ ਜਾ ਹੁਣ, ਆ ਜਾ, ਕਿ ਪਿੱਛੇ ਪੈ ਰਹਿਣਾ, ਆ ਜਾ, ਆ ਜਾ। ਤਿੰਨ ਕਈਆਂ ਬੰਦਿਆਂ ਸੁਣਿਆ ਉੱਥੇ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਬਾਪੂ ਤੈਨੂੰ ਪਛਾਣਦੇ ਨੇ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੇਖ ਲਓ ਪਛਾਣਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ। ਇਹ ਕੁਦਰਤ ਦੀ ਦੇਣ ਹੈ, ਮੇਰਾ ਕੋਈ ਵੱਸ ਨਹੀਂ। ਜੇ ਰੱਬ ਨੇ ਇਸ ਰਾਹ ਪਾਇਆ ਤੇ ਕੀ ਹੁੰਦਾ, ਕਮਾਈ ਚੋਂ ਕੁਛ ਪੂਰਿਆ ਜਾਏ। ਤੇ ਬਾਕੀ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਮੇਰੇ ਇੱਥੇ ਘਰ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਸਟੇਸ਼ਨ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਨਿਰਾਸ਼ਾ ਨਹੀਂ ਜਾਣ ਦਿੱਤਾ। ਫੁਲਕਾ ਛਕਣਾ ਆ ਜਾਓ, ਜਿਹਨੂੰ ਵੀ ਆਖਣਾ, ਜੇ ਕਿਸੇ ਨੇ ਆਖਣਾ ਉਹਨੇ ਕਹਿਣਾ ਚੱਲ ਜਾਓ ਮਿਸਤਰੀ ਦੇ ਘਰ। ਤੋਂ ਜਦੋਂ ਇਹ ਡੰਗਰ ਚਾਰਦੇ ਸੀ, ਸਾਧਾਂ ਨਾਲ ਬਹੀਦਾ ਸੀ।